हाँ हाँ एक मिनिट आ जाओ अरे एक मिनिट इनको बताओ कि तुमने कौन-कौन से डिपार्टमेंट से कुश्चन किये ये 11th क्लास के मासूम बच्चे है इनको हेलो हाई कर दो मेरा नाम प्रियांशी शर्मा है और सर ने कली एकदम से हमको सप्प्राइज तार्गेट दिया कि तीन सो क्वेश्चन करना है करीब नौ बजे ताट नौ बजे हाँ और फिर नाशता बगर होने के बाद तो हम मैंने इन और गैनिक केमिस्ट्री उठाली और स्पीड में करना स्टार्ट कर दिया मतलब दस क्वेश्चन करें फिर उसके सल्यूशन देखके सीखा लिखके देखा फिर आगे के दस क्वेश्चन करते गए ऐसे और मैंने एस ब्लॉक किया पी ब्लॉक 13 14 ग्रुप किया फिर मेटलर जी किया पास करके आए हैं इनको जब खतम हो जाएगा टार्गेट और जब सर को बताओंगी कि अर इतने कर लिए तो खुशी हो जाए मैं को अदलब दिन में कितना भी जोर लगा के बस कर लो और फिर ठकान भी हुई थी बीच में ऐसा लगा ता अब नहीं हो रहा लेकिन फिर यह देखके रहे तीन सो करना आखिर रात में सर को बताने कि सर हो गया टार्गेट तो फिर भी दिन में करती गई और मैंने भी बीच में जूस भी दिया था तो और सर बेल का जूस वो शिवजी को जो बेल पती अपन चड़ाते हैं उसी पे जो फल लगते हैं उसका जूस ने बड़ बड़ होता है मैंने कर भादे रिलाक्स हो गया और फिर से जुढ गए अपना कारगेट कम्पलीट करने में और फिर हो गया था तो बहुत कुछी होई और बीच में अग रहा था कि कैसे हो गा फिर सर आके राउंड लगाते हैं तो सर ने बोला कि करो करो ज़ली करो तो में गिफ्ट मिलेगा मैं कारमल कॉर्णमेंट से पढ़ी हूं, यह मेरा ड्रॉप्यर है, और मेरा चैनल प्रियांशी शर्मा स्माइली गर्ल है, सब्सक्राइब करना ना भूल है। और अभी जेए मेंस 2021 में मेरे 98.2% अभी और अच्छा आने वाल है, 99+. पिछले साल जैन्वरी में मेरे 89.. 019 January 2020 जब जीवन में सुहाग नहीं था 2020 नॉट सुहाग तब मांस किते हैं तो? 89 89 0.1 कुछ हाँ और सेप्टेंबर में 85 85 मतलब बिर पढ़ी तो? हाँ फिर जब सुहाग आया जिन्दगी में तो बाहर आ गई यस तो फेब में 90.. 021 Feb 97.4 अचा लास्ट यार नॉट अप्लाइट अटेट एलीजीवर पोले में हाँ तो इलिजीबल के स्पली? A-L-I-G-I-B-E-L-E नॉट इलिजीबल तो अटेंग? एडवांज एडवांज कुछ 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 98.2 तो ये सर की वज़े से ही हुआ है आते ये बूस सर की वज़े से ही आया थैंक्यू खुब पढ़िये लिखिये बने रही है हमारे साथ मिस करते रही है हाँ हाँ यहाँ अच्छे से खड़े हो के बोलो दिखे ही नहीं आप मिस करते रही है आप हाँ पर्सनल पर्सनल मतलब फिजिक्स केमेस्ट्री के जो उधारिया है वो राम राम दिदी आईए प्यारे बच्चे आगे बढ़ते हैं नई यह दिदी ने तो 12th पास कर लिया ना 12th पास in in 2020 ऐसा चलो इसको मिटा देते हैं दिदी ने बहुत अच्छा शब्द बोला मैंने बोला जब सुहाग आया जिन्दगी में तो दिदी ने बोला बहार आ गई वाओ